बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Tax Laws से रिलेटेड आज हमारा थर्ड लेक्चर है, जिसके अंदर हम Income Tax Ordinance 2001 के जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स और डेफिनेशंस हैं उनमें से जो इम्पोर्टेंट हैं उनको हम आज पढ़ेंगे और समझेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास आ रही है टैक्स, जिसको सेक्शन 2 सब सेक्शन 63 डील करेगा। According to Income Tax Ordinance 2001, the term tax includes income tax. It is an annual tax charged on the income. Default surcharge or additional tax. If taxpayer fails to pay his tax, then he will be liable to pay an additional tax at 12% per annum on payable amount along with the actual tax. Third one है penalty. It is the monetary punishment to a taxpayer who conceals income or presents wrong statements and books of accounts. Fourth, fee and others. Any fee or amount paid or payable under this ordinance. तो यहाँ पे हमें नज़र आ रहा है कि यहाँ पे हमारे पास चार बेसिक इसके कॉन्सेप्ट्स हैं जो हम कहेंगे कि ये टैक्स कहलाएँगे। सबसे नंबर वन पे हमारे पास है इनकम टैक्स, फिर है डिफ़ॉल्ट सरचार्ज या एडिशनल टैक्स, तीसरे नंबर पे है पेनल्टी और चौथे नंबर पे है फ़ी एंड अदर्स। तो हम समझते हैं कि सबसे पहले तो इनकम टैक्स, जैसे हमने पहले भी इसको पढ़ा था कि सिंपली वो अमाउंट जो इनकम के ऊपर इदारे को, एफ बी आर को या गवर्नमेंट को पे की जाएगी वो इनकम टैक्स कहलाएगा। उसके बाद अगर कोई शख्स अपना टैक्स पे नहीं करता और उसको एडिशनल कोई टैक्स पे करना पड़ता है, यानी कि जो उसको अगर डिफ़ॉल्ट करता है उस केस के अंदर उसको सरचार्ज या additional amount of tax pay करनी पड़ती है, तो वो एडिशनल टैक्स या सरचार्ज कहलाएगी और इसकी परसेंटेज क्या होगी, 12। और ये पे किस तरह से किया जाएगा कि फॉर एग्जांपल अगर एक पर्सन की लाइबिलिटी थी 1000 और उसने वो टैक्स पे नहीं किया तो उस 1000 के ऊपर 12% एडिशनल अमाउंट उसको पे करनी पड़ेगी एफ बी आर को। देन हमारे पास आता है पेनल्टी। पेनल्टी है कि अगर आपने टैक्स पे नहीं किया या कोई इस किस्म की एक्टिविटी की है या कोई कंसीलमेंट की है, बुक्स ऑफ अकाउंट्स आपने ठीक तरह से नहीं दिखाया, कोई स्टेटमेंट गलत दे दी है या आप जस्टिफाई नहीं कर पाए अपनी किसी भी जो स्टेटमेंट है उसको, तो जो एफ बी आर है वो पेनल्टी इम्पोज करेगा according to Income Tax Ordinance 2001 tax के accordingly section, section 2 of sub section 63। उसके बाद हमारे पास आती है फ़ी या कोई और इस किस्म की पेमेंट जो एफ बी आर को पे की जाती है, इदारे को पे की जाती है किसी भी कॉन्टेक्ट्स के अंदर, या अगर कोई लेवी इम्पोज की जाती है या एफ बी आर आपको कहता है कि आपने ये अमाउंट पे करनी है, तो वो फ़ी एंड अदर्स की जो है वो उसमें चली जाएगी। लाइक जैसे रजिस्ट्रेशन करवानी है उसकी फ़ीस होगी, एन टी एन नंबर लेना है, एस टी आर एन लेना है, तो उनकी जो फीसेस वगैरह होंगी जो उन सब सर्विसेज को अवेल करने के एवज़ दी जाती हैं, तो वो फ़ीस एंड अदर वाली कैटेगरी के अंदर आएगा। तो ये सारी चीज़ें जो चारों की चार हमने पढ़ी हैं ये टैक्स की डेफिनेशन के अंदर फॉल करेंगी।
उसके बाद हमारे पास आता है टैक्स पेयर, जिसको सेक्शन 2 सब सेक्शन 66 डील करेगा। यानी टैक्स तो पे करना है, लेकिन अब वो किन्होंने पे करना है तो उनको अब हम देखेंगे कि वो कौन-कौन से लोग हैं या इदारे हैं जो टैक्स पे करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास आ रहा है पर्सन, यानी कि एक पर्सन होगा जो टैक्स को पे करेगा। यहाँ पे ये समझना ज़रूरी है कि अमूमी तौर पर हम पर्सन किसको कहते हैं कि आम शख्स या इंडिविजुअल जो हमें, यानी कि हम अपने आप को पर्सन कहते हैं, लेकिन टैक्स की लैंग्वेज के अंदर या टैक्स के कॉन्टेक्स्ट के अंदर पर्सन जो है वो ऑल टुगेदर एक डिफरेंट चीज़ है। इंडिविजुअल्स तो उसमें शामिल होंगे ही होंगे, लेकिन साथ ही साथ बहुत सारी एंटिटीज़, ऑर्गेनाइजेशंस और डिफरेंट जो हैं एलिमेंट्स होंगे जो उस डेफिनेशन के अंदर फॉल करेंगे। तो इसको अभी हम नेक्स्ट जो डेफिनेशन है उसके अंदर हम समझेंगे कि person with reference and context to the Income Tax Ordinance 2001 क्या होता है। उसके बाद हमारे पास आता है रिप्रेजेंटेटिव ऑफ सच पर्सन, यानी कि वो पर्सन जो टैक्स पे करेगा वो टैक्स पेयर कहलाएगा, या उसका अगर कोई रिप्रेजेंटेटिव टैक्स पे करता है तो वो भी उस कैटेगरी के अंदर आ जाएगा, या a person responsible to deduct और collect tax on behalf of government, यानी कि जो इदारा है अगर कोई आपको पेमेंट कर रहा है या कोई ऑर्गेनाइजेशन पेमेंट कर रही है तो उसमें से कुछ टैक्स होल्ड कर लेती है और बाकी पेमेंट कर दी जाती है, तो वो टैक्स गवर्नमेंट के बिहाफ पे उसने होल्ड किया है तो वो भी उसको टैक्स जब पे करेगा तो टैक्स पेयर कहलाएगा। फिर है any person who is required to furnish the return of total और पेज टैक्स, यानी कि वो पर्सन जो इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर रहा है, सिंपल वर्ड्स के अंदर वो टैक्स पे कर रहा है, वो तो ज़ाहिर बात है टैक्स पेयर ही कहलाएगा। ये रिटर्न वगैरह क्या होती है, ये जो टर्मिनोलॉजीज कुछ ऐसी हमारे पास आ रही हैं, ये लेटर ऑन हम इसी ऑर्डिनेंस के अंदर इसको कमिंग अप लेक्चर जो होंगे उनके अंदर वन बाय वन हम चीज़ों को समझेंगे कि ये चीज़ें क्या-क्या होती हैं, क्योंकि इस पॉइंट ऑफ टाइम पे इनको समझाना थोड़ा सा मुश्किल होगा और समझ नहीं आएगी आपको कि ये चीज़ें। तो जहाँ पे इनका जिक्र होगा, जहाँ पे रिक्वायर्ड होंगे, तो वहाँ पे डिटेल के अंदर इन सब चीज़ों को आहिस्ता आहिस्ता हम समझेंगे। उसके बाद हमारे पास आता है पर्सन, यानी अभी जो मैंने डिस्कस किया कि पर्सन कौन होता है, पर्सन इसको डील करेगा सेक्शन 2 सब सेक्शन 42 और साथ ही साथ सेक्शन 80 भी इसको डील करेगा। इसमें हमारे पास एक इंडिविजुअल जो आम शख्स है वो आ जाएगा, अ कंपनी, कोई भी जो कंपनी होगी वो आ जाएगी। इसको भी हम अभी कमिंग अप जो डेफिनेशन है उसमें समझेंगे company with reference to Income Tax Ordinance क्या कहलाती है। फिर association of person incorporated, formed, organised और एस्टेब्लिश्ड इन Pakistan और एल्सवेयर, यानी कि अगर कंपनी है, एसोसिएशन ऑफ पर्सन है या कोई भी बॉडी कॉरपोरेट हुई है वो Pakistan में या Pakistan के बाहर कहीं पे भी वो पर्सन की डेफिनेशन के अंदर फॉल करेगी। फिर है federal government, foreign government, political sub division of a foreign government और public international organisation like W W F है, डब्ल्यू एच ओ है, यूनिसेफ है, तो ये सारी के सारे भी पर्सन की जो डेफिनेशन है उसके अंदर ही फॉल करेंगी। अब हम समझते हैं कि कंपनियाँ, एसोसिएशन ऑफ पर्सनस बेसिकली वो क्या कहलाएंगी। अब है company, section 2 sub section 12 और सेक्शन 80 इसको भी डील करेगा।
कंपनी बेसिकली तो जो कंपनीज ऑर्डिनेंस 1984 डिफाइन कर रहा होता है वो तो कंपनी के डेफिनेशन में आएगा ही आएगा। उसके अलावा जो Income Tax Ordinance है वो किन किन चीज़ों को इंक्लूड करेगा, उसमें हमारे पास आ जाएगा body corporate formed by or under any law in force in Pakistan. उसके अलावा भी अगर कोई है तो वो भी कंपनी कहलाएगी। जैसे बैंकिंग कंपनीज है उनका अलग से ऑर्डिनेंस होता है, उसके तहत अगर वो रजिस्टर किया गया बैंक तो वो भी कंपनी की डेफिनेशन में फॉल कर सकता है। मुदारबा, मुदारबा कंपनी है। A body incorporated by or under the law of a country outside Pakistan relating to incorporation of companies, यानी कि कंपनी Pakistan में तो नहीं है लेकिन बाहर किसी कंट्री के अंदर रजिस्टर हुई है और वो अपने कंपनीज ऑर्डिनेंस के तहत रजिस्टर हुई है, जैसे मल्टीनेशनल कंपनीज होती हैं, तो वो भी कंपनी के डेफिनेशन के अंदर आएगी। फिर आता है कोऑपरेटिव सोसाइटी है, कोई फाइनेंस सोसाइटी है या कोई और भी किसी किस्म की सोसाइटी है तो वो भी कंपनी की डेफिनेशन के अंदर ही फॉल करेगी। और याद रहे कि ये कंपनी वही पर्सन के अंदर से एक पार्ट है कंपनी, और उसको हम अभी हम पढ़ रहे हैं, तो यानी कि पर्सन की सब ब्रांचेस ही हैं आगे ये। Then a non profit making organisation अगर वो है तो वो भी कंपनी की डेफिनेशन में आएगी। अ ट्रस्ट एन एंटिटी और body of person established or continued by or under any law for the time being in force, वो भी कंपनी की डेफिनेशन में आएगा। A foreign association whether incorporated or not, which the board has by general or special orders declared to be a company for the purpose of this ordinance. यानी कि कोई भी ऐसा इदारा या ऑर्गेनाइजेशन जो दिखने में तो वैसी नहीं है कंपनी की तरह, लेकिन अगर बोर्ड कहता है कि ये जो चीज़ है, ये इदारा है, ये कंपनी की डेफिनेशन में फॉल करेगा तो वो कंपनी ही कहलाएगा। बोर्ड मीन्स एफबीआर। फिर है अब प्रोविंशियल गवर्नमेंट, प्रोविंशियल गवर्नमेंट भी कंपनी कहलाएगी, लोकल गवर्नमेंट भी टैक्स पेयर के हिसाब से कंपनी कहलाएगी और स्मॉल कंपनी जो है वो भी कंपनी ही कहलाएगी। फिर आती है एसोसिएशन ऑफ पर्सन, जिसको सेक्शन टू सब सेक्शन सिक्स और साथ ही साथ सेक्शन एट ही डील करेगा। A firm under Partnership Act 1932, यानी कि जो पार्टनरशिप एक्ट 1932 Pakistan में इम्प्लीमेंटेड है उसके अंडर अगर कोई फर्म रजिस्टर होती है तो वो एसोसिएशन ऑफ पर्सन या पार्टनरशिप, अमूमी तौर पर पार्टनरशिप फर्म कहलाती है, वो इसके अंदर आएगी। अ हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, ये बेसिकली क्योंकि पुराना लॉ है तो ये डेफिनेशन यहाँ पे आती है कि पहले हिंदुओं के ज़माने में उनकी विरासत एक चलती थी और फैमिली बिजनेस वो रन करते थे, तो हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली के नाम से उनको जाना जाता था। तो ये बेसिकली अभी Pakistan में तो ऐसे इम्प्लीमेंटेड नहीं है, लेकिन क्योंकि पुराना लॉ था तो उसके अंदर अभी तक ये चलती आ रही है, तो ये भी एओपी के अंदर ही जाएगा। एनी आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन, यानी पंजाब यूनिवर्सिटी, वापडा कोई ऐसा इदारा है तो वो, वो जो जुडिशियल पर्सन है वो भी एओपी की डेफिनेशन में आएगा। Any body of persons formed under a foreign law, तो अगर इसी तरह से जैसे हमने कंपनी में पढ़ा कोई और कंट्री के अंदर एओपी बनता है और वो फॉरेन लॉ के तहत रजिस्टर्ड है तो वो भी एओपी की डेफिनेशन में ही आएगा। लेकिन यहाँ पे एक पॉइंट इंपॉर्टेंट याद रखना है कि जो कंपनी है वो एओपी के अंदर इंक्लूडेड नहीं है, यानी पर्सन्स में हमने पढ़ा कि कंपनी भी होगी और एसोसिएशन ऑफ पर्सन भी होगी, तो कंपनी एक अलग चीज़ है और एसोसिएशन ऑफ पर्सन एक सेपरेट अलग चीज़ है।
उसके बाद हमारे पास आती है कि इनकम, कि कौन कौन सी इनकम है जिसके ऊपर टैक्स लगेगा। पहले हमने पढ़ा कि टैक्स क्या है, फिर अभी हमने पढ़ा कि टैक्स कौन पे करेगा, टैक्स पेयर पढ़े, टैक्स पेयर में हमने पढ़ा कि पर्सन पे करेगा, पर्सन में हमने फिर पढ़ा कि पर्सनस के अंदर से ही कंपनीज और एओपी आ जाएंगी। अब हम ये देख रहे हैं कि सारे जो लोग टैक्स पे करेंगे, जो टैक्स पेयर कहला रहे हैं, वो किस इनकम के ऊपर टैक्स पे करेंगे। सबसे पहले तो आ जाएगी any income from the following heads is chargeable to tax section 11, यानी कि सबसे पहले हम देखेंगे कि सेक्शन 11 जो है वो इसको डील करेगा और इसके अंदर कौन कौन से सेक्शंस 11 के अकॉर्डिंगली आ जाएंगे, कौन कौन से हेड्स आ जाएंगे जिनके अंदर हम कहेंगे कि ये ये हेड हैं जिनके ऊपर जो है ये इनकम चार्ज की जाएगी और उसके ऊपर टैक्स लगेगा। उसमें सबसे पहले हमारे पास आता है इनकम फ्रॉम सैलरी, इसको सेक्शन 12 डील करेगा। फिर आता है इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी, इसको सेक्शन 15 डील करेगा। फिर आता है इनकम फ्रॉम बिजनेसेस, इसको सेक्शन 18 डील करेगा। फिर हमारे पास आता है इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन्स, वो सेक्शन 37 इसको डील करेगा। और फाइनली हमारे पास फिफ्थ हेड जो है वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज, यानी वो चीज़ें जो इन चारों सोर्सेज के अंदर या चारों हेड्स के अंदर नहीं आ रही, उसके अलावा किसी भी तरह की इनकम होगी वो अदर सोर्सेज के हेड के अंदर आएगी और उसको सेक्शन 39 डील करेगा। अब जो हमारे कमिंग अप लेक्चर्स होंगे आगे, यानी कि जितना भी टैक्स है वो बेसिकली सारे का सारे इन पांचों हेड्स के इर्द गिर्द ही घूमता रहता है। यानी कि सैलरी के अंदर क्या क्या चीज़ आएंगी डिटेल में पढ़ेंगे, उसके बाद इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी में किस तरह से ट्रीटमेंट होगी, क्या क्या चीज़ें इसके अंदर शामिल होंगी, इनकम फ्रॉम बिजनेसेस इसको कैसे कैलकुलेट किया जाएगा, कैपिटल गेन्स क्या होते हैं, क्या कहलाते हैं, किस तरह से कैलकुलेट किए जाते हैं, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज यानी और कौन कौन से सोर्सेज हैं जहाँ से इनकम कोई भी शख्स अर्न कर सकता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारे के सारे सेक्शंस पढ़ने और इन्हीं से रिलेटेड सारे का सारे Income Tax Ordinance जो है वो इन्हीं को डील कर रहा होता है। फिर उसके बाद हमारे पास क्या आ जाते हैं, ये तो पांच हेड्स हो गए, यानी इनसे रिलेटेड कोई भी गेन होगा, कोई भी प्रॉफिट होगा, वो भी सारे का सारा इनकम कहलाएगा। और फिर थर्ड वन के ऐसी कोई अमाउंट जो हम कलेक्ट करते हैं, यानी any amount which is subject to collect और deduction of tax on bonus shares, imports, exports, dividends, winnings and prizes, transports and any payment received on supply of goods and services. तो इस किस्म की जो भी कलेक्शन वगैरह होगी, वहाँ से रेवेन्यू कोई जनरेट होता है, वो सारे का सारा इनकम के हेड्स के अंदर ही आएगा। फिर हमारे पास दो चीज़ें आ जाती हैं कि ये जो इनकम है, हो सकता है कि हमने Pakistan में रह के कमाई हो, हो सकता है कि हम बाहर के कंट्री में काम करते और वहाँ से हम Pakistan के अंदर लेके आए हैं, या हमें कोई बाहर की असाइनमेंट मिली वहाँ से हमने लेके आए। तो जो Pakistan के अंदर हम अर्न करेंगे वो Pakistan सोर्स इनकम कहलाएगी। इसको सेक्शन 2 सब सेक्शन 40 डील करेगा। अभी हम इसको देखते हैं कि इसमें कौन कौन सी जो है वो चीज़ें शामिल हैं। According to section 101, some of the common Pakistan source incomes are as under.
ये हेड्स तो ज़ाहिर बात है आएंगे ही आएंगे जो भी हमने पढ़े हैं। सैलरी है, उसमें बिजनेस है, रॉयल्टीज़ हैं, डिविडेंड्स हैं, प्रॉफिट ऑन डेट है, रेंटल इनकम है, पेंशन और एनुइटी है, कैपिटल गेन है, टेक्निकल सर्विसेज है, और इसके अलावा बाकी बहुत सारे भी सोर्सेज हैं जो हम अदर सोर्सेज के अंदर पढ़ते हैं कि उस हेड के अंदर काफ़ी सारी ऐसी इनकम्स भी आ जाती हैं और यहाँ पे बाकी चार हेड्स तो नज़र आ ही रहे हैं हमें। तो ये Pakistan के अंदर अगर हमने रह के कमाई है तो ये Pakistan सोर्स इनकम कहलाएगी। फिर हमारे पास आ जाएगा फॉरेन सोर्स इनकम, इसको सेक्शन 2 सब सेक्शन 27 डील करेगा, यानी कि वो इनकम जो Pakistan से अर्न नहीं की गई। सिंपल सी इसकी डेफिनेशन है, according to section 101 sub section 16 an amount shall be foreign source income to the extent to which it is not a Pakistan source income, यानी कि उस हद तक ये Pakistan सोर्स इनकम नहीं है, यानी कि मैं Pakistan में जॉब कर रहा हूँ, मुझे कोई फ़ॉरेन असाइनमेंट मिली है या मुझे फ़ॉरेन कहीं से भी कोई पैसे आए हैं तो वो मेरी बाहर की इनकम कहलाएगी और Pakistan वाली जो इनकम है वो Pakistan सोर्स इनकम कहलाएगी। तो ये दो सोर्सेज हैं, ये आपने याद रखने हैं, एक इनकम के अंदर Pakistan की या Pakistan के अंदर से जो हम कमा रहे हैं, दूसरी है जो Pakistan के बाहर से हम कमा रहे हैं। तो बस यही दो सोर्सेज होते हैं इनकम के according to Income Tax Ordinance 2001। फिर जब हम इनको सब इनकम्स को सम करेंगे तो हमारे पास टोटल इनकम आ जाएगी, जिसको सेक्शन 2 सब सेक्शन 69 डील करेगा। Aggregate of income from the following head is called total income. वही पांच के पांच हेड्स जो हमने पढ़े हैं, क्योंकि चार चीज़ें तो ये हो गई जो कैटेगोरिकली बताई हैं, पांचवा अदर सोर्सेज के अंदर तकरीबन सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो ये हमारी टोटल इनकम कहलाती है। अब इस इनकम के ऊपर में, इस इनकम में से कुछ डिडक्शंस होते हैं जिनको हम लेटर ऑन पढ़ेंगे। वो डिडक्शंस करने के बाद हमारे पास जो अमाउंट बचती है वो टैक्सेबल इनकम कहलाती है, जिसको सेक्शन 2 सब सेक्शन 64 और सेक्शन 9 डील करेगा। यानी कि ये वो इनकम है जिसके ऊपर टैक्स लाइबिलिटी क्रिएट की जाएगी, यानी जो एफबीआर ने हमें टैक्स की स्लैब्स दी हुई हैं या परसेंटेज दी हुई है, वो परसेंटेज इस टैक्सेबल इनकम पे लगाई जाएगी और फिर टैक्स लाइबिलिटी को निकाला जाएगा। As defined in section 9, it is the total income reduced by deductible allowances under Income Tax Ordinance 2001। जैसे भी मैंने बताया टोटल इनकम आएगा, टोटल इनकम में से हम माइनस कर देंगे डिडक्टेबल अलाउंसेस, यानी कि Income Tax Ordinance के अंदर हमें कुछ चीज़ों की छूट दी गई है, यानी कुछ चीज़ें हमें इस टोटल इनकम में से माइनस हो जाती हैं। ठीक है, वो कौन कौन सी होती हैं उनको हम जो कमिंग अप हमारे लेक्चर्स होंगे उसके अंदर हम डिटेल से पढ़ेंगे, समझेंगे। तो ये हमारे पास टैक्सेबल इनकम आ गई, यानी total income minus deductible allowances. उसके बाद जो हमने चीज़ समझनी है आज के लेक्चर की, जो लास्ट हमारा टॉपिक है वो है टैक्स ईयर समझना है कि जो टैक्स है उसकी ड्यूरेशन कितनी होगी, यानी कितने टाइम पीरियड का टैक्स हमें पे करना पड़ेगा। तो टैक्स ईयर को सेक्शन 2 सब सेक्शन 68 जो है वो डील करेगा। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि हमारे पास नॉर्मली तीन तरह के टैक्स ईयर्स आते हैं। The term tax year includes normal, special and transitional tax years. अब इनको हम वन बाय वन समझते हैं। तो सबसे पहले तो हम नॉर्मल को समझेंगे, जो normally generally tax year apply किया जाता है किसी भी इंडिविजुअल के ऊपर या टैक्स पेयर के ऊपर।
Normal tax year is a period of 12 months ending on 30th day of June the financial year and is denoted by the calendar year in which the said date falls. यानी कि जैसे हमें पता है नॉर्मली भी के जो हमारा बजट आता है वो यकम जुलाई से 30 जून तक की डेट तक का आता है। तो ये नॉर्मली जो ये टैक्स ईयर भी नॉर्मल टैक्स ईयर भी यही कहलाता है और जो फाइनेंशियल ईयर है हमारा वो भी यही कहलाता है और बजट ईयर भी हम इसको कह सकते हैं। यानी तीन चार नाम इसी के हैं जो नॉर्मल टैक्स ईयर कहलाएगा। और इसको टैक्स ईयर को डिनोट कैसे किया जाएगा, यानी कि जहाँ पे वो 30 जून वाली डेट जिस साल के अंदर आ रही है ना, वही टैक्स ईयर कहलाएगा। जैसे टैक्स ईयर जुलाई 1 2019 से जून 32 2020 तक है, तो ये जो हमारा 2020 में क्योंकि जून 30 आ रही है तो फिर हमारा यही वाला कैलेंडर ईयर कहलाएगा। यानी हम कहेंगे कि हमारा 2020 का टैक्स ईयर है, तो इसका मतलब है कि पिछले साल की जुलाई से इस साल के जून तक जो चीज़ें होंगी वो इसमें शामिल होंगी। फिर हमारे पास आ जाता है स्पेशल टैक्स ईयर। कुछ इदारे या कंपनियाँ ऐसी होती हैं जो नॉर्मल टैक्स ईयर को फॉलो नहीं कर सकते, तो उनके लिए एक स्पेशल टैक्स ईयर उनको अलॉट किया जाता है। एफबीआर को वो रिक्वेस्ट करते हैं और फिर एफबीआर उनको ये जो है वो स्पेशल टैक्स ईयर जो है साइन कर देता है। Tax year other than the normal tax year is called special tax year, यानी कि वही फिर ये वाली डेट्स नहीं होंगी। The tax year of textile industry, for example Pakistan के अंदर जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है उसका टैक्स ईयर फर्स्ट अक्टूबर 2019 से थर्टी सितंबर 2020 है। इसी तरह से जो बैंकिंग सेक्टर है उसका भी टैक्स ईयर एक डिफरेंट है, ये नहीं है, ना ही नॉर्मल है ना ही ये टेक्सटाइल वाला, उनका एक अलग से है। फर्स्ट अक्टूबर 2019 से इनका थर्टी सितंबर 2020 तक चलेगा, यानी कि जुलाई टू जून नहीं होगा, ये अक्टूबर से सितंबर तक होगा। तो अब यहाँ पे हमें क्लियरली एक और चीज़ पॉइंट नज़र आ रहा है कि अगर तो वो नॉर्मल से स्पेशल में कोई ऑर्गेनाइजेशन जा रही है, इंडिविजुअल जा रहा है, पर्सन जा रहा है, तो यहाँ पे गैप क्रिएट हो जाएगा। जैसे यहाँ पे भी हमें विजिबल है कि यहाँ पे जब जुलाई, अगस्त और सितंबर 2019 के थ्री मंथ्स हैं जो कि हमें यहाँ पे नज़र नहीं आएंगे। जैसे अगर टेक्सटाइल इंडस्ट्री नॉर्मल से स्पेशल में जाएगी तो क्या करेंगे, उसके लिए हमारे पास आता है transitional tax year. When a tax year changes from normal to special tax year, then in between period is termed as transitional tax year. जैसे मैंने वो थ्री मंथ्स आपको भी कैलकुलेट करके दिखाए। मज़ीद समझते हैं। नॉर्मल टैक्स ईयर हमारा आया यकम जुलाई 2019 से 30 जून 2020 तक। फिर स्पेशल टैक्स ईयर आया यकम अक्टूबर 2020 से सितंबर 30 2021 तक। ठीक है, तो अब यहाँ पे हमें नज़र आ रहा है कि जून 20 से अक्टूबर 20 तक, यानी कि जुलाई सितंबर, ये हमारे पास मंथ्स आ गए जो इस टैक्स ईयर के अंदर जो नॉर्मल से स्पेशल के अंदर हम गए हैं तो हमारे पास ये गैप क्रिएट हुआ। इस गैप का एक अलग से रिटर्न फाइल कर दी जाएगी और उसको हम बोल देंगे ट्रांजिशनल टैक्स ईयर, यानी कि सिंपली बेसिकली जुलाई का, अगस्त का और सितंबर का तीन महीनों की एक अलग से रिटर्न फाइल कर देंगे और फिर आगे उसका स्पेशल टैक्स ईयर ही जो है वो चलना शुरू हो जाएगा। तो ये हमने आज इम्पॉर्टेंट जो बेसिक बेसिक कोर आइटम्स थी या उसके डेफिनेशंस या कॉन्सेप्ट्स थे वो पढ़े हैं, ताकि इससे हमें एक ओवरव्यू मिल जाएगा कि ये जो मेन मेन डेफिनेशंस हैं वो किस तरह से डील करेंगी, यानी कि टैक्स क्या होगा, टैक्स पेयर कौन होगा, फिर उसके अंदर कौन कौन सी कैटेगरीज आ जाएंगी, किस इनकम पे टैक्स पे किया जाएगा, जो इनकम होगी वो किस तरह की होगी, Pakistan इनकम होगी या फॉरेन सोर्स इनकम होगी, फिर टैक्स किस ड्यूरेशन का पे किया जाएगा, उसके अंदर कौन कौन से टैक्स ईयर्स शामिल होंगे। तो वो बेसिकली हमने एक ओवरऑल आज इसका ले लिया है। तो जो मज़ीद जो हमारे पास आगे जो इसकी डेफिनेशंस होंगी, बेसिक कॉन्सेप्ट्स लेक्चर्स होंगे, जो कॉन्सेप्ट्स होंगे, इंशाल्लाह हम उनको जो अगला हमारा लेक्चर है उसके अंदर कोशिश करेंगे कि हम उनको कवर करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।